साथियों, सर्वप्रथम मैं आपको हृदय से शुभकामनाएं देना चाहती हूँ कि आप बहुत ही भाग्यशाली है, क्योंकि आपने भगवान श्री कृष्ण की प्रेरणा से ही श्री मद्भगवत गीता सार के इस वीडियो को देखने का मन बनाया है। मुझे पर विश्वास है कि इस वीडियो को पूरा अंत तक देखने और शांत मन से इसकी बातों को सुनने और समझने के बाद आपके विचारों और जीवन में बहुत ही सकारात्मक बदलाव आने वाले हैं। साथियों, मेरा खुद का अनुभव कहता है कि अगर आप इस बहुमूल्य ज्ञान का लाभ अधिक से अधिक लेना चाहते हैं तो इस गीता सार को पूरा अंत तक सुने। हर रोज़ सुबह और रात को सोने से पहले ज़रूर सुने, दूसरों को भी सुनाए, क्योंकि जिस तरह खुशियाँ बांटे जो वह चाहता है, चाहे खुशी पाना हो, चाहे सफलता पानी हो, या चाहे मैनेजमेंट सीखना हो, या चाहे अपनी ज़िंदगी बेहतर बनानी हो, या भगवान का साथ पाना हो, श्री भगवद गीता से ज़्यादा महान कोई और दूसरी चीज़ नहीं हो सकती। आइए शुरू करते हैं। मैं कोशिश करूँगी कि आपको यह सारी बातें बिल्कुल सही तरीके से समझ में आ जाए। दोस्तों, इस दुनिया में कुछ भी अच्छा या बुरा नहीं किसी कारण के नहीं होता। एक बार पुराने टाइम में एक गांव में एक गरीब औरत रहती थी। उसको जब बच्चा हुआ तो वह बिल्कुल स्वस्थ था, लेकिन एक बार किसी घटना की वजह से उस बच्चे के हाथ की एक उंगली कट गई। वह बहुत दुखी हुई कि मेरे बच्चे के साथ यह क्यों हुआ, और वह हमेशा भगवान को इस बात के लिए कोसती थी कि पता नहीं भगवान को मेरे से क्या दुश्मनी थी जो मेरे ही बच्चे की उंगली काट दी। समय बीतता गया। उस गांव में एक दिन साधु के वेश में एक मायावी राक्षस आया। वह राक्षस अपनी शक्ति ज़्यादा करने के लिए बहुत सारे बच्चों की बलि लेता था। उसमें इस बच्चे को भी देख लिया, लेकिन जैसे ही वह उसकी बलि देने लगा तो उसको अपने गुरु की शर्त याद आ गई कि जिस भी बच्चे की बलि देनी हो तो उसके सभी अंग सही सलामत होने चाहिए, और उसको मजबूर होकर उस बच्चे को वापस घर भेज दिया। और उसकी माँ ने अपने बच्चे को सही सलामत देखा तो उसकी माँ को यह एहसास हुआ कि इस दुनिया में जो कुछ भी होता है, चाहे वह अच्छा हो रहा है या चाहे वह बुरा हो रहा है, वह कभी भी बिना किसी कारण के नहीं होता। तो दोस्तों, इससे हमें यह सीख मिलती है कि आप किसी भी हालत में कर्म किए बिना और उसका फल पाए बिना नहीं रह सकते। ऐसे हो ही नहीं सकता कि इंसान का शरीर एक सेकंड के लिए भी बिना कर्म किए रह सके। ऐसा हो ही नहीं सकता कि इस सृष्टि का एक कण एक सेकंड के लिए भी बिना किसी कर्म के रह सके। कर्म करना हमारे जीवन का अभिन्न हिस्सा है। अगर हम सोते हैं तो हमारा दिमाग नहीं सोता है। हम सपने देखते हैं, सांस लेते हैं। हमारे शरीर के हर अंग में करोड़ों सूक्ष्म कण अपना काम करने में लगे रहते हैं। हम कर्म करने से कभी भी नहीं बच सकते। और भगवान यह भी बोलते हैं कि हमें किसी कर्म में बंद करके नहीं रखना चाहिए। हम जो भी करते हैं वह यह मानकर करें कि करने वाला मैं नहीं हूँ, बल्कि करने वाला वह ऊपर वाला भगवान है। मैं तो केवल एक कारण मात्र हूँ। उसको करने के लिए इस काम को मैं नहीं कर रहा हूँ, बल्कि यह काम मेरे द्वारा हो रहा है, मेरे द्वारा कराया जा रहा है। और जब हमारी सोच इस लेवल की होगी तो हमें कभी भी कोई भी दुख नहीं मिलेगा, हमें कभी भी दुख नहीं होगा, हमें कभी घमंड नहीं होगा। दोस्तों, दूसरों के गुलाम रहकर खुश रहने की बजाय आज़ाद होकर खुद के दुखों का सामना किया जाना चाहिए। भले ही आपकी ज़िंदगी में कितने ही कष्ट हो, लेकिन अगर आप आज़ाद हो तो आपकी वास्तविक हो मनुष्य की। भगवत गीता में गुलामी को मौत से भी बुरा बताया गया है। इंसान किसी किसी का गुलाम नहीं है, वह अपने दिमाग का, अपने विचारों का गुलाम है। कभी भी किसी इंसान को किसी का गुलाम नहीं रहना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि इंसान दुखी रहता है तो उसका सबसे मोटा कारण है मोह में अज्ञान आता है और जीवन में समस्याएँ शुरू होने लगती है। महाभारत में धृतराष्ट्र को दुर्योधन ने पुत्र मोह की वजह से धर्म अधर्म ज्ञान ही नहीं रहा था, अंत में सब कुछ बर्बाद हो गया। महाभारत में श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा था, जब ज्ञान की धारा बहती है तो सबसे पहले मोक्ष को नष्ट करती है। मोक्ष की इसलिए नष्ट करती है क्योंकि मोह, अज्ञान और यूनान का सम्राट सिकंदर पूरी दुनिया जीत लेगा उसके बाद क्या करेगा, क्योंकि इसके अलावा दूसरी कोई दुनिया ही नहीं है। इतना कहकर संत जोर जोर से हंसने लगे। संत की बातें सुनकर सिकंदर निराश हो गया था। सिकंदर ने संत से कहा कि आप मत हंसिए मत, यह बात सच ही है, लेकिन मैंने आज तक यह बात सोची ही नहीं थी। सिकंदर ने अभी दुनिया जीती ही नहीं थी, लेकिन जीतने के विचार से ही यह निराश हो गया था, क्योंकि दुनिया जीतने के बाद कोई और मोह नहीं बचेगा। सिकंदर ने संत से कहा कि आप हंस क्यों रहे हैं? संत ने जवाब दिया कि तू पूरी दुनिया जीत लेगा तब भी तुझे निराशा ही मिलेगी, क्योंकि तू दुनिया को जीतने के मोह में बंधा है, जबकि मेरे पास कुछ नहीं है, लेकिन मैं हमेशा खुश रहूँगा, क्योंकि मुझे किसी चीज़ का मोह नहीं है। मोह की वजह से जीवन में दुखी ही आते हैं। मोह घर परिवार से हो सकता है, सफलता का मोह हो सकता है, सुख सुविधा और मान सम्मान का मोह हो सकता है। जहाँ मोह रहेगा वहाँ दुख तो आएगा ही। मोह जब सफल होता है तो दुख मिलता है और जब असफल होता है तब भी दुख मिलता है। श्री कृष्ण कहते हैं कि जब मोह को त्याग दोगे तो उसे मेरी कृपा मिल जाती है। मोह रहित व्यक्ति परम आनंद प्राप्त करता है। इसलिए मोह का त्याग करना चाहिए और जो हमारे पास है उसी में संतुष्ट रहना चाहिए। ज़्यादा पाने का मोह करेगा तो दुख मिलेगा, तय है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जो हुआ वह अच्छा हुआ, जो हो रहा है वह अच्छा हो रहा है, जो होगा वह भी अच्छा ही होगा। तुम भूत का पश्चाताप ना करो, भविष्य की चिंता करो। वर्तमान चल रहा है, तुम्हारा क्या गया जो तुम रोते हो? तुम क्या लाए थे जो तुमने खो दिया? तुमने क्या पैदा किया था जो नाश हो गया? ना तुम कुछ लेकर आए, जो लिया यहीं से लिया, जो दिया यहीं पर दिया, जो लिया इसी भगवान से लिया, जो दिया इसी को दिया। खाली हाथ आए, खाली हाथ चले। जो आज तुम्हारा है कल किसी और का था, परसों किसी और का होगा। तुम इसे इतना समझकर मग्न हो रहे हो, बस यही प्रसन्नता है तुम्हारे दुखों का कारण है। दोस्तों, एक बार की बात है, एक आदमी सागर के किनारे घूम रहा था। तभी एकदम उसकी नज़र चांदी के एक डंडे पर पड़ी।
जो बहते बहते किनारे पर आ गया था। वह खुश हुआ और झटपट उस डंडे को उठा लिया। अब वह डंडा लेकर टहलने लगा। अब धूप ज़्यादा हो गई तो उसका मन सागर में नहाने का हुआ। उसने सोचा, अगर डंडे को किनारे रखकर नहा आऊँगा तो कोई ले जाएगा, इसलिए वह डंडा हाथ में ही लेकर नहाने लगा। तभी एक ऊंची लहर आई और तेज़ी से डंडे को बहाकर ले गई। दोस्तों, भाग टू में मैं बताऊंगी कि उस आदमी को वो डंडे मिले कि नहीं। तब तक वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। कमेंट में जय श्री कृष्ण जरूर।